पोस्बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राइजग है जैना जुएलर्स, आबुलेन, मेरत देश, विदेश, राजनीती और खेल जगत से जुड़ी सभी खबरे देखे मोनिंग सुपर फाइब में भारत में कोरोना से पहली मोत, पूने में एक मामले के साथ 75 केस कानफर्म कोरोना वाइरस ने पूरे देश में कोरा मचा रखा है, कोरोना के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं करनाटक में कोरोना से पहली मोत हो गई है, वही पिछले 24 घंटे के अंदर कोरोना के 15 मरीज सामने आ चुके हैं और आकड़ा 75 तक पहुँच गया है, वहीं पूरे विश्व में 1,34,689 लोग संकर्मित हैं और 4900 से ज्यादा लोगों की मोत हो गई है डबलु एच्चों के मुताबिक गुरुवार को 24 घंटे में पूरी दुनिया में 321 लोगों की मोत हो गई इरान में खतरनाक हुआ कोरोना वायरस, आज भारत लाय जाएंगे फसे 150 भारतिये इरान में करीब 6000 भारतिये फसे हुए हैं, जिन मेंसे 150 भारतियों को आज जैसल मेर लाया जाएगा MP में कुर्सी की जंग जारी, गवर्नर से आज मिलेंगे कमलनाथ मध्यप्रदेश में सियासी घटनकरम के बीच मुख्यमंत्री कमलनाथ शुकरवार को राज्यपाल लालजी टंडन से मुलाकात करेंगे कॉरोना के चलते 15 महीने पुरानी कमलनाथ के नेत्रित वाली सरकार संकट में फस गई है बीजेपी फ्लो टेस्ट की मांग कर रही है तो कॉंग्रेस ने स्पीकर के पाले में गेंद डाल दिया है कॉरोना के चलते फिल्म फैस्टिवल्स इवेंट्स रद सिनेमा होल भी बंद कॉरोना वाइरस के महमारी घोशित हो जाने के बाद से दुनिया भर में इस वाइरस को लेकर सतरकता बरती जा रही है यही कारण है कि बॉलिवूड से लेकर हॉलिवूड तक कई फिल्में और इवेंट्स या तो स्थगित हो रहे हैं या रद कर दिये गए हैं ओलिवूड बैड्मिंटन में सिंदु क्वाटरफाइनल में ओमकुहरा का करेगी सामना स्टार बैड्मिंटन खलाडी पीवी सिंदु ओलिंग लेंड चेंपियन्शिप के क्वाटरफाइनल में पहुँंच गई है छटी वरिया और उलम्पिक की रज़त पदक विजेता सिंधु ने कोरिया की जी हुआन को 49 मिनट तक चले मुकाबले में 21, 19 और 21, 15 से हराया अब उनका सामना जापान की चोथी वरियत नोजोमी ओंकुहरा से होगा अउनकुहरा के खलाब सिंधु बहतर रिकोर्ड रखती है दोनों के बीच अब तक हुए मुकाबलों में सिंधु ने 9 में जीत हासिल की है जबकि अउनकुहरा को 7 में जीत मिली है मौनिंग सूपर 5 में बस आज इतना ही देखते रहे हैं